गुर्की साखी अम्रत बाणी निश्काम परचारक ते सूर्वीर योदा सी जो के गुरु हर्गोबिन साहिब जी दे समय कई जंगा युद्धान देवेच लड़ेया पर किसे दी इन्नी हिम्मत नी सी के कोई ओदे एक फाट भी ला सकदा गुरु हर्गोबिन साहिब जी इन्नी अपार किरपा सी ओस सेख्य ते जड़ी आज तोहड़े तक गाथा सांजी करन जा रहे हैं बेंती है कि इस वीडियो नू इन्नू अखीर तक जरूर सुनें इन्नू अखीर तक जरूर देख्यों ते सेख्य तेहास दे विचो इस गाथा नू लेके जिन्नी कू प्रमातमा निसान नू बुद्धी सेख्य तेहास दे विचो जड़ी कटना या जान कर ये तोहड़े नाल सांजी करन जा रहे हैं माजे दे सरहारी पेंड़े विच जन में पाई बिधी चांद जी जोके एक चंगे काद काथवाले व्यक्ती सान ते ताडवियां दे नाल मिलके एनाने डाके मारने चोरियां का जोके एनानू पाई बिधी चांद नू गुरु अर्जन साहिव जी दे पास उनना दी संगत दे विच लेके गया ते ओथे जाके पाई बिधी चांद जी ने आपने जिन्ने पुराणे ए सारे करम सीगे जा फिर आपने जो नाने पिछे चोरियां कितियां डाके मारे एनान उते जाके बक्षवाया, गुरु साहिव जी दे अगे के उन्नू बक्ष दिता जावे ये है जदो गुरु अर्जन देव जी लहार गया जड़े सेख उना दे नाल लहार गया जड़े सी उना दे पाई बिधी चांद जी वी शामल सी पाइबीधी चांद जी देनाल सबंदत, उना दे जीवन देनाल सबंदत शबंदत एक कटना अक साखित तोहर देनाल सांजी करन जा रहे हैं इनुक Guru भूबिन सहिप जी दे समे बहुत सारी हैं संगता, दूरो नेडयों आरहीं संगता, उना वास्ते कीम्ती, महेंगे उना जी वास्ते तेन कीमती दुशाले लेके आईयां। जिना उते हीरे, सोना, मोती ए सारा कोशित जड़या होया सी। उन्हाने दुशाले त्यार करवाये ते गुरु साहिब वास्ते ओ लेके आईयां। ने मी ड्रोली पाई जान दा फैसला कीता। एना नुदेखके जड़ा उस्वेले दा हुकमरान सी ओदे सिपाही। उना दी एदे उते नीत पैगई। पैड़ी निजरना नुदेख्या। मान देविच लालच आगया के दुशाले उना संगतां दे कोड़ों उना ने खोले। होन संगतां बेबस निहतियां संगतां रोंदियां कुरलोंदियां वेराग दे वेच अर्दास बेंती कारद्यां हुयां गुरु हर गोविन साहिब जी दे कोल ड्रोली पाई पुजियां। संगतां दे कोड़ एक दुशाला सी, ओ दुशाला राख के गुरु हर गोविन साहिब जी दे अगे मथा टेक्या, ते रो के गुरु हर गोविन साहिब जी ने सारी वारता दसी के किमे ओना दुश्टां जालमा ने एना दे कोड़ों कीमती दुशाले खोले जड़े ओ गु जो दो तुसी कश्मीर तो चले सी ओधो ही सानू मंजूर हो गया ते जडियां पे टामाया एहुण साडियां हो गया ते दुष्टा दे कोड़ो उना जालमा दे कोड़ो किमे खोड़ाया एस साड़ा कामया तुसी फिकर देवेच ना पवो एस तो बाद गुरु हार गोबिन स साहिब जी दे दरबार वेच जिनियां संकतां बैठियां सी सारियां दे वेच चर्चा छेड़ गई के होन उना पटी दे हुकम रांदे कोड़ो ए दुष्टाले वापस की मेल आंदे जाना किसे ने कहा के गुरु साहिब सानू हुकम ता करो असी फोजा चार दिनने आते प गुरु हारगोबिन साहिब जी ने बाबा बिदी चांद नू पुछा के तो हड़ा की ख्याल है इस मामले वेच बाबा बिदी चांद जी ने कहा के इनियां सारीयां फौजाँ चाड़न दा की फाइदा तुसी अपने इस सेखनु दास नू थाप्डा दे ओता ए जड़ा क जालम सी ते पूरा इलाका ओदे कोड़ों खौफ खांदा सी ओदे तो डारदा सी पर गुरु दे सेख किते किसे दे कोड़ों डार देने पाइबिदी चांद जी दा जवाब सुन के गुरु हार गोबिन साहिब जी ने कहा के साड़ा आशिरवाद हमेशा तो तो हड़े नाल ह गुरु साहिब दा थापड़ा लाके पाइबिदी चांद जी चल पे पट्टी शहर वाल उनाने अपना पेस बदल्या पठाणा वाला पेस तार्ण कार लेया ते एक दुशाला जड़ा संगतां दे कोल सी ओ अपने नाल लेया दुशाले वेचन वाले ओ बन गए रास्ते व मिर्जा बेग हुकमरान दे कार दे कोल उथे उनना दे महल दे कोल पुझे ता उथे जाके वी एहो होका दिता के दुशाले लालो कीमती दुशाले लालो ते कीमती दुशाले वेच भी लाओ हुकमरान दे जड़े सिपाही सी इननु देखके उनने वाज मारी बाबा बिदी चांद जीनु ते पुझे आ के के हो जए दुशाले ने तेरे कोल की खास है इना देवेच ता बाबा बिदी चांद जी ने आपना दुशाला दिखाया ते एधी जड़ी कीमत या ओ बहुत ज्यादा दसी ते मिर्जा बेग ने जदो बाबा बिदी चांद जीनु पुझे आ के जेकर एहो जहे ही कीमती दुशाले तेनु देते जान ता की तु ऐसे कीमत ते उनानु भी खरीद लवेंगा बाबा बिदी चांद जीने कहा के हां जरूर मैं खरीदांगा ता मिर्जा बेग ने जदो अपतना बीदी चांद जी अग्गे पेश कीते अजिका ऐवेचन वास्ते ता बाबा बीदी चांद जीने कहा के तुसी ता लुटे गए एन दुशाले ता नकली ने पहला ही बाबा बीदी चांद जीने जड़ा उनाते Senhorा ऑन ही को लुझ यदें लेकर आय नकलीने, हुकम रां क्यान लगा के तुम होन मुकर के आया, जड़ी कीमत दुशाले वेच रहाया, ओस कीमत दुशाले होन तुम नहीं खरीदेंगा, इस करके तिरा जड़ा मानिया ओ बेंमान हो गया, बदल गया, तुम एथो चला जा, साड़ा ते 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 रापा नहीं बाबा बेजी जांत जी ओतो चले तां गए उस्तो बाद उन्गाने एक नमी जुगत सोची उन्गाने की कीता फिर एक पठाणी वाला पेस तारण कीता काला बुरका स्वालया काला बुरका पाके ओएक सर्दे पुज़दे कारदी बेगम वर्गे लागदे सी गे बैगोर्ण करें, आम सब्सक्राइब करें जांके शेरिश आप कटी से जड़ियां बेगवा सी मिंजा बेगवियां उनने डारदे मारे दुशाले लिय्यार चैन्द के अग राख косशा इस दुशाले लैके बाबा बेदी चांद जी देड़ने कार्टों बाहर निकले से जड़ी से पाहि करमचारी मिर्जा बेग ने सारे शहर दे विच एक साब दिन नाके लगवा देते अपने सिपाही पेज़ देते एमर्चंसी वरगा हालात कार देते ते शिपाही जड़े सिके ओ बाबा बेदी चांद जी दे पिछे लगे के उना नू होन फड़या जावे बाबा बेदी चांद जी जान्दे रस्ते वेच एक पठे आर सी पठा सी ओथे रुगे पठे आर नू जाके सारी गालदसी के मैं किते लुकणा या मिननू कोई जगा फिर गुरु हर गोबिन साहिब जी दे अग्गे अरदास बेंती कीती ते उस पठे विच बैठगे। अरदास कीती के तो हड़ा सिख पठे दे विच बाल दे पठे विच बैठन लगाया, तो उसी हुन आप ही एदी रख्या करना। एथे हुन जड़े तरकी लोख या इस गाल ते तरक भी करनगे। पर तो हानू दास देगे के जथे गुरु दा प्रोसा होवे, जिन्ना नू गुरु ते उते प्रोसा होवे, ओ एहुज़े तरका दे विच नहीं पैणगे, इस गाल नू ओहो ही समझे सकनगे। खेर, बाबा बिदी चांद जी उस बल दे पठे दे वेच बैठके, ते ओधर गुरु हार गोबिंद साहिब जी अपने सरीर दे उते ठंडे पाणी दिया गागरा नाड़ पाणी पवा रहे सी। पूरा पेटिया जिन बंत बनाई राम नाम ओखत दिया एका लिवलाई रहाओ। भी सोच रहा सी के तानिया गुरु ते तानिया गुरु दा सेख जड़ा उस पठे बालदे पठे वेच बैठे बिदी चांद दी सहायता कार है, मदद कार है। पाई बिदी चांद जी पठे तों बाहर निकले पठे आरनू फिर किहा के मैंनू किसे बजूर्ग दे कपड़े लाके दिते जान। जदो पठे आरने एक बजूर्ग औरत दे उनानू कपड़े लाके दिते तान पाई बिदी चांद ने बजूर्ग और दा पेसता रन कीता। दुशाले जड़े सी अपने लाकदे नाल बान लायते खूंडी फड़के ओथों चले गए। जाके फिर जिते सपाही सी गे ओथे उनानू ललकार के कहा। उनानू ललकार के कहा के दो दो हाथ कारने नेता कार लाओ कि ते तुसी ए ना समझेओ के गुरू दा सेख पेस बदला के लोट खसुट के एथो चले आ गया है। खुकम राम्दे सिपाही सी ओ लड़े नी ओ अथो चले गए ते बाबा बिदी चांदर जी ने मी ओ जड़े तेन दुशाले सी गे ओ तिनो दे तिनो जाके गुरू हर गोबिन साहिब जी दे अगे पेट कार देते। एस ताना जड़ियां कश्मीदियां संकता सी उना दी जड़ी पेटा सी गुरू हर गोबिन साहिब जी दे अगे फिर तो हाजर हो गई। एथे त्वाड़ी जानकारी वास्ते एक होर गाल दास देगे के जड़ो बाबाबिधी चांदजी गुरू साहिब दी सेवा वेच कीर्थपूर साहिब रहने सी ता एथे बाबा बुडळण दे दियो नगर तो आये एक चले दे नाल बाबाबिधी चांदजी दा निगा सं आगनाया ता जदों ओ जड़ा सुन्दर्शा सुन्दर्शा जो देवनगर तो आया सी बबा बुडण दा चेला जदो देवनगर वापस चले गया ता बाबा बिदी चांद जी नू परतीत होया कि उना दा अखीरला समा नेड़े आगया है ता गुरु साहिब जी तो आगया लेंदे होये ओ एथों देवनगर चले गये तेन दिन एकठे रहे तेना दिना बाद परचार वी कर दे रहे परचार करन तो बाद 15 अगस्त 1630 इस्वी नू दोनान एकठ्या ने स्रीर त्याग देता एथे ही बाबा बिदी चांद जी दी समाद वी बनी एस तो बाद बाबा बिदी चांद जी दे पती जे लाल चांद ने द्यो नगर तो राख लिया के सुर सिंग वेच वी एना दी समाद बना देती सी